हेलो दोस्तों, welcome back to my channel damndelicious. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ तिरंगा वाली बर्फ़ी एंड पेड़ा की रेसिपी। बहुत ही इजी रेसिपी है और ये दिखने में कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना। तो सबसे बड़ी बात तो आप लोगों के लिए ये है कि आप इस रेसिपी को बिना गैस जलाए बना सकते हो। तो आप इस Independence Day Special आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तिरंगा वाली बर्फ़ी एंड पेड़ा बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे ब्रेड का। तो बहुत ही सिंपल रेसिपी है और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ब्रेड को यहाँ पे देखिए मैं आठ ब्रेड ली हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए, आपको जितना बनाना है। तो सबसे पहले हम इसका जो साइड वाला पार्ट होता है ना ब्राउन कलर का, इसे हम इस तरीके से कट करके हटा लेंगे चारों साइड से। तो इस तरीके से आप सावधानी से चारों साइड से ब्रेड को कट करके हटा लीजिए। तो ये देखिए इसे हमने कट कर लिया है चारों साइड से और ये जो साइड वाला पार्ट है ना इसे भी हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये साइड वाला जो पार्ट है ना इसे हम मिक्सर जार में डालकर पीसेंगे। तो इस तरीके से तोड़कर इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्सर जार में पीस लेंगे। तो ये देखिए इसे हमने अच्छे से पीस लिया। तो इसे मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ और अब हम वाइट वाला जो ब्रेड है ना उसे हम पीस लेंगे। तो इसे भी इस तरीके से तोड़कर मिक्सर जार में डालकर अच्छे से पीस लेना है। तो ये देखिए वाइट वाला भी पिसा गया। तो इसी तरीके से हम सारे ब्रेड को पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए वाइट वाला और ब्राउन वाला दोनों पीस लिया हमने और थोड़ा सा मैं एक प्लेट में निकाल ली हूँ ताकि थोड़ा सा बर्फ़ी के ऊपर और पेड़े के ऊपर ना डेकोरेट करने के लिए। तो सबसे पहले हम ब्राउन वाला जो ब्रेड पीसा है ना तो इसमें हम एक कप चीनी डालेंगे, पीसा हुआ चीनी। चीनी अगर पीसा हुआ नहीं है आपके पास तो आप घर में भी पीस सकते हो, मैं इसे अभी पीसी हूँ। और इसमें हम डालेंगे मिक्स करने के बाद थोड़ा सा दूध, फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ फूड कलर, ऑरेंज कलर। तो थोड़ा सा हमें डालना है ऑरेंज कलर ताकि ये कलर हो जाए ऑरेंज कलर का। तो वापस से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए ये ऑरेंज कलर हो गया। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ वेनिला एसेंस। तो ये ऑप्शनल है, अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इसको अवॉइड कर सकते हो। तो मैं थोड़ा सा दो चार बूंद डाल दी हूँ ताकि इसका जो टेस्ट है वो आ जाए। फिर हम इसे वापस से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद देखिए ये ऑरेंज कलर वाला जो है रेडी हो गया। तो अब हम ग्रीन एंड वाइट बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए वाइट वाला मैं पूरा ले ली हूँ और इसमें थोड़ा सा चीनी डालेंगे, एक कप पिसा हुआ चीनी, और इसे वापस से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा इसमें दूध डालेंगे, ज़्यादा दूध नहीं डालना है, थोड़ा सा दूध डालेंगे। वापस से इसे अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा वेनिला एसेंस और डाल दी इसमें भी मैं, ताकि इसका स्मेल इसमें भी आ जाए। और फिर इसे अच्छे से मिला लेंगे।
तो ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया। तो अब हम इसे दो भाग में कर देंगे, आधा हम ग्रीन कलर डालेंगे आधा में और आधा हम वाइट ही रहने देंगे। तो आधा हम इसमें से निकाल लेते हैं, इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। और ये जो आधा बचा है इसमें हम आधा डालेंगे, मतलब कि आधे में हम डालेंगे ग्रीन कलर। तो ग्रीन कलर थोड़ा सा मैं डाली हूँ, ऑरेंज कलर थोड़ा सा ज़्यादा डाली थी क्योंकि वो थोड़ा सा ज़्यादा था ब्राउन वाला ब्रेड का, तो इसके वजह से। तो ये लीजिए ग्रीन वाला भी रेडी हो गया। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा दूध बच ही गया है, ज़्यादा दूध मैं नहीं डाली, एक कप में इतना बच गया है। तो इसलिए हमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल के आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए तीनों कलर रेडी हो गया। तो अब हम बर्फ़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से स्क्वायर शेप में बनाऊंगी। तो पहले मैं इस तरीके से सर्कल कर लेती हूँ इसको राउंड राउंड, और उसके बाद इस तरीके से हल्का हल्का प्रेस करते हुए इसको अच्छे से स्क्वायर शेप में बनाना है। आपको जो भी शेप पसंद हो आप बना सकते हो, ऐसा नहीं है कि बस आप स्क्वायर शेप ही बना सकते हो। तो ये देखिए ग्रीन कलर का जो स्क्वायर शेप है ये बन गया। तो इसे हम एक प्लेट में या थाली में रख देंगे इस तरीके से, और इसके ऊपर से हम डालेंगे वाइट कलर वाला। तो ये देखिए इसको भी हम इसी तरीके से राउंड शेप में करके और स्क्वायर शेप देंगे। ये देखिए इस तरीके से प्रेस करते हुए, और अगर स्क्वायर शेप नहीं बने तो आप इस तरीके से कर दीजिएगा ना उंगली से, तो ये स्क्वायर शेप अच्छे से बन जाएगा। तो फिर हम ग्रीन कलर के ऊपर से डालेंगे वाइट कलर और इसे हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि एक दूसरे में चिपक जाए। और अब हम बनाएंगे ऑरेंज कलर। तो ऑरेंज कलर वाला जो है ना ये थोड़ा सा ज़्यादा ली हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा इसका जो क्वांटिटी है ना थोड़ा ज़्यादा है, इसके लिए मैं थोड़ा सा ये ज़्यादा डाल रही हूँ। अगर आपको कम डालना है तो आप कम डाल सकते हो। फिर हम लास्ट इसके ऊपर से डालेंगे ऑरेंज कलर। तो ये लीजिए बर्फ़ी बनकर रेडी है। ये देखिए आप चाहो तो ऐसे भी बना सकते हो, या फिर आप चाहो तो इसमें जो मैं ब्रेड वाला जो पीसा हुआ था ना थोड़ा सा निकाली थी ना, तो इसके ऊपर थोड़ा सा डाल देती हूँ ताकि इसका जो खूबसूरती है ना वो बढ़ जाए। तो ये देखिए इस तरीके से हम हर तरफ से हल्का हल्का लगा देंगे। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसको मत भी लगाइए, ऐसे भी आप खा सकते हो। तो ये देखिए स्क्वायर शेप वाला बर्फ़ी बनकर रेडी है। तो अब हम बनाएंगे पेड़ा, यानी कि सर्कल शेप में। तो ये देखिए दिखने में कितना सुंदर लग रहा है ना तिरंगा वाला बर्फ़ी। तो अब हम बनाएंगे पेड़ा। तो इसे भी हम थोड़ा-थोड़ा ले लेंगे तीनों कलर और सर्कल करके बस हमें बीच में इस तरीके से प्रेस करते हुए सर्कल शेप में तीनों को बनाना है। तो सबसे पहले ग्रीन कलर डालेंगे, फिर हम डालेंगे वाइट कलर और इसके बाद हम डालेंगे ऊपर से ऑरेंज कलर।
तो ये देखिए पेड़ा भी बनकर रेडी है, तिरंगा वाला पेड़ा। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना, छोटा छोटा एकदम बहुत ही क्यूट सा लग रहा है, दिखने में बहुत सुंदर लग रहा है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने दोस्तों को दिखाइए, खिलाइए, अपने गेस्ट को। बहुत ही इजी रेसिपी है, बिना गैस जलाए बन जाता है, तो कितना आसान सा रेसिपी है ना। तो ये देखिए सारा बर्फ़ी और पेड़ा मैं बना ली हूँ। तो इसे मैं एक ट्रे में इस तरीके से निकाल देती हूँ, यानी कि सर्व कर लेती हूँ इस ट्रे में। तो देखा आप सबने कितना आसान सा रेसिपी है, झटपट से बनकर रेडी हो जाता है। आप इस Independence Day Special इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि ये अंदर से कैसा दिखता है। तो ये देखिए इसे इस तरीके से तोड़ दी। ये देखिए अंदर से भी कितना सुंदर दिख रहा है ना तिरंगा वाला बर्फ़ी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको तिरंगा वाला बर्फ़ी और पेड़ा की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको तिरंगा और पेड़े की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।